मैं चंचल स्वागत करती हूँ यूट्यूब चैनल CHANCHAL KA PITARA में। तो दोस्तों, कई बार होता है कि हम ड्रेस लेते हैं तो पजामा और कुर्ती तो हमें मिल जाता है कलर का, मगर इसका दुपट्टा चुन्नी नहीं मिलता है। तो चलिए हम इसका चुन्नी के शौकीन लोग इसे ज़रूर देखें और ज़रूर बनाएं मनचाहा कलर में। तो ये जिस कलर का सूट था उसी कलर का मैं लाइनिंग ली हूँ, आप देख रहे हैं। और ये सवा दो मीटर का मेरा है। आप कितना लंबा लेना चाहते हो उतना ले लीजिए। और दोनों किनारे इसका सिलाई या आप इसे पीको कर लीजिए। तो आप देख रहे हैं कि मैं खुद घर पर ही मशीन पर पीको की हूँ, कितना बढ़िया पीको हुआ है ना। तब चलिए इसके आगे दिखाती है। कुछ हमारी मोतियाँ हैं, देख रहे हैं, आप इच्छा के अनुसार कैसा भी ले सकते हैं। ये हमारे उसी कलर के धागे हैं और ये बड़ी सी कॉपी है, रजिस्टर है ये। तब ये धागे को दोस्तों इस कॉपी में घुमा घुमा कर इसका एक जितना धागे हैं उतना इसमें लपेट लेंगे ताकि हम इक्वल इक्वल ये जो बनाना चाहते हैं बन जाए। तो देख रहे हैं दोनों धागों को मैंने अलग-अलग करके लपेटा है इसमें, और कुछ थोड़ा सा धागे बचा कर रख ली हूँ क्या ताकि हमारा आगे इसी कलर के काम में आ जाए। अब चलिए इसका कटिंग कर लेते हैं। तो कैंची की सहायता से कटिंग कर ली हूँ। और आपको कितना उसमें बनाना है, एक में आप पाँच लगाना चाहते हैं, छः, सात, आठ, जितना आप लगाना चाहते हैं उसके अनुसार आप इसका इक्वल इक्वल कटिंग कर लीजिए। तो मैं दोस्तों एक साइड में मैं पाँच लगा रही हूँ लटकन। तो देख रहे हैं कितना बढ़िया से ये, कोई भी इसमें हमारा वेस्ट नहीं होगा। देखना ये कैसे मैं कटिंग कर लेती हूँ। तो ये हमारा हो गया पाँच। अब देखिए ये डबल धागे लेकर अब यहाँ इसको आप देखते जाइए, सीखते जाइए। दोस्तों CHANCHAL KA PITARA बहुत ही आगे बढ़ चुका है, आपके सहयोग की यहाँ ज़रूरत है हमें। तो हम क्या कहें, आपके खाना से लेकर मनोरंजन से लेकर गाने से लेकर सब कुछ CHANCHAL KA PITARA में मिलता रहेगा। तो दोस्तों आप सपोर्ट करते रहें। अगर हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें, अपने दोस्तों को भी बताएं। तो आप देख रहे हैं ना ये इसमें कैसे हम काट लगा ताकि ये खुले ना और ये लटकन बनकर इतना सुंदर तैयार हो जाए, क्या बताएं। अब देख रहे हैं इसमें हम मोती भी लगा दे रहे हैं, ये कितना सुंदर है। अब ऐसे ही आप ये कॉर्नर पर इसको लॉक कर देते हैं। तो दोस्तों जो रेडीमेड होता है वो इतना <laughs> नाजुक होता है, धागे इतना कम लगाए रहते हैं कि जल्दी निकल जाता है। मगर ये हमारा घर का काम है, हमारे हाथों का काम है, तो इसको हमें बहुत ही मजबूती से करना है ताकि हमारा ये पुराना होत होत भी ये लटकन निकले ना, ख़राब ना हो। अब इसे कंघी के सहायता से इसे कंघी कर चिकना कर लेते हैं और जो एक्स्ट्रा धागे हैं ये थोड़ा निकाल लेते हैं। तो देख रहे हैं कितना सुंदर लटकन तैयार हो गया। ऐसा ही करते करते हमने पूरा ये लटकन लगा दिया। तो देख रहे हैं ना ये कितना सुंदर हो गया दुपट्टा के साथ चुन्नी हमारे। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।